कृपया ध्यान रखें कि इस चैनल में सभी की सभी जो जानकारी है वो शैक्षिक और सूचनात्मक उद्देश्यों के लिए है। इस YouTube Channel में प्राप्त किसी भी जानकारी को वित्तीय सलाह, कानूनी सलाह या तो व्यक्तिगत सलाह के रूप में नहीं लिया जाना चाहिए।
जय हिंद दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर कुछ न्यूज़ अपडेट देखने वाले हैं। बिटकॉइन के बारे में बात करेंगे और Alts के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले न्यूज़ अपडेट जो आया, जो कि दो दिन पुराना न्यूज़ अपडेट है, अमेरिका की तरफ से न्यूज़ अपडेट आया है कि बाइनेंस के फाउंडर जो सिजी है चैम्पिंग जाओ, उसे 36 महीने महीने का यहाँ पर जेल हुआ है। कुछ लोगों को लग रहा होगा कि ये सीजी की न्यूज़ की वजह से Crypto मार्केट के अंदर कुछ डंप आ रहा है, ये बात सच है। तो मेरे हिसाब से ये बात गलत है, क्योंकि मार्केट के अंदर डंप आने का जो रीज़न है बिटकॉइन का हॉविंग है। बिटकॉइन का हॉविंग का काफ़ी इंतज़ार था, हॉविंग तक काफ़ी फोमो भी रहा, मार्केट ऊपर भी गया। जैसे होविंग हो गया, होविंग के बाद क्या होता है, मार्केट 15 दिन 20 दिन, इससे पहले भी जब जब होविंग हुआ है, होविंग के बाद 15-20 दिन मार्केट डंप रहा है, करेक्शन रहा है, उसके अंदर कुछ गिरावट वगैरह देखने को मिले हैं। सेकंड न्यूज़ के बारे में बात करेंगे तो अभी जो स्पॉट बिटकॉइन ईटीएफ अमेरिका के अंदर अप्रूव हुए हैं, उसके अंदर इन्फ्लो थोड़ा कम आ रहा है। जो कि हम जी बी टी सी की बात करेंगे तो 130 मिलियन डॉलर का इन्फ्लो है, नेट इन्फ्लो आज का 120 मिलियन डॉलर। और यहाँ पर आई बी I T का जो इन्फ्लो है जीरो, रिकॉर्ड बना दिया लास्ट 71 डेज के अंदर। आज का दिन ऐसा रहा कि जीरो इन्फ्लो, मतलब कि अभी ईटीएफ के अंदर इन्फ्लो जो फंड है नहीं आ रहा है, काफ़ी कम फंड्स आ रहा है, बड़े लोग अभी इन्वेस्टमेंट नहीं कर रहे हैं, इसलिए भी मार्केट थोड़ा सा कमज़ोर हमें नज़र आ रहा है। नेक्स्ट हम बात करेंगे तो एसएससी यहाँ पर जो डिसीजन है स्पॉट बिटकॉइन ईटीएफ ऑप्शंस, पब्लिक का ऐसा कहना है, पब्लिक का कमेंट्स ऐसा है कि एसएससी ये स्पॉट बिटकॉइन ईटीएफ ऑप्शंस वाला, ऑप्शंस वाला जो स्पॉट बिटकॉइन ईटीएफ है उसे डिले कर सकते हैं, लिस्टिंग होने में डिले करवा सकते हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे तो हांगकांग के अंदर जो बिटकॉइन एंड इथेरियम ईटीएफ अप्रूव हुए हैं ऑफिशियली, वो 30 अप्रैल को ट्रेडिंग होना स्टार्ट होंगे। नेक्स्ट हम बात करेंगे तो एसएससी यहाँ पर एक्सपेक्ट कर रहे हैं, जो कि ये कुछ नेगेटिव हो सकता है अगर ऐसा होता है राउटर के हिसाब से। एसएससी ऐसे एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि स्पॉट इथेरियम ईटीएफ नेक्स्ट महीने अप्रूव नहीं करेंगे, वो मना कर देंगे, रिजेक्ट कर देंगे या तो फिर डिले कर देंगे। यहाँ पर डिनाई वाली बात है। और अगर ये मना करते हैं तो इथेरियम के अंदर गिरावट आ सकती है और इथेरियम के साथ साथ नेक्स्ट महीने बिटकॉइन के अंदर भी हम गिरावट देख सकते हैं। बट ग्रे स्केल कंटिन्यूसली हम देख रहे हैं लास्ट दो ही महीनों से बिटकॉइन को सेल कर रहा है। अभी आज की बात करेंगे तो 1019 बिटकॉइन उसने सेल किए, अपनी जो सप्लाई है अभी भी उसके पास जो बिटकॉइन होल्ड है तीन लाख दो हज़ार छः सौ चौंसठ जितने, अ, बिटकॉइन होल्ड है उनमें से उसने 1019 जितने बिटकॉइन को सेल किए। काफ़ी ज़्यादा बिटकॉइन होल्ड करते हैं ग्रे स्केल कंटिन्यूसली 1000, 2000, 3000 ऐसे बिटकॉइन को धीरे धीरे प्रॉफिट बुक कर रहे हैं, सेल कर रहे हैं, ठीक है। तो ये थे कुछ न्यूज़ अपडेट। नेक्स्ट अब बिटकॉइन के चार्ट को यहाँ पर हम देखते हैं।
दोस्तों अब हम बिटकॉइन के बारे में बात करेंगे तो बिटकॉइन का प्राइस फिलहाल 64,100 डॉलर के ऊपर ट्रेड कर रहा है। आज ही के दिन यहाँ पर बिटकॉइन के अंदर करेक्शन आया था तकरीबन तकरीबन sixty two thousand eight hundred dollar तक। जब बीटीसी रेजिस्टेंस को ट्राई कर रहा था तब हमने एक वीडियो आपको प्रोवाइड किया था कि रिस्की ट्रेडर इससे ऊपर मतलब सिक्सटी एट थाउजेंड डॉलर के आसपास ऐसे लगा के शॉर्ट सेलिंग कर सकते हैं, और जो रिस्क नहीं लेना चाहते हैं वो ट्रेडर दो दिन का इंतज़ार करें। तो दो दिन देखिए यहाँ पर नीचे रहे और आज के दिन अगर सेफ ट्रेडर ने भी ट्रेड लिया होगा तो भी दो हज़ार डॉलर के आसपास हम डाउन आए, तो लोगों ने अच्छा खासा प्रॉफिट किया होगा। अब हम नेक्स्ट क्या देख रहे हैं, वन साइड हम देख रहे हैं बिटकॉइन के अंदर फिलहाल जो सपोर्ट बनने के चांसेस है, सपोर्ट बनने के चांसेस अभी fifty eight thousand four hundred five hundred dollar के आसपास है। वहाँ पे आ रहा है वन हंड्रेड एस एम ए। इसको हम इसलिए बार बार देख रहे हैं क्योंकि अभी रैली के हिसाब से जितनी बार करेक्शन बिटकॉइन के अंदर एक बड़ा सा बना है, पंद्रह बीस परसेंट का करेक्शन बना है, तब यहाँ पर उसने जो सपोर्ट लिया है बार बार वन हंड्रेड एस एम ए। प्रीवियस टाइम जब बीटीसी का प्राइस थर्टी एट थाउजेंड डॉलर के ऊपर आया था, सेम टू सेम एनालिसिस रह रहा है, थर्टी एट थाउजेंड डॉलर के ऊपर ही यहाँ पर वन हंड्रेड एस एम ए आ रहा था, यहाँ से बाउंस बैक मिला था। तो यहाँ पर आएगा तो हम देखेंगे, ठीक है, अभी नज़र रखें और अभी टारगेट आप यही देखेगा ये वन हंड्रेड एस एम ए, सौ डॉलर, पाँच सौ डॉलर, सात सौ डॉलर ऊपर नीचे हो सकते हैं, बट अभी यहाँ पर दिख रहा है fifty eight thousand four hundred dollar के आसपास। तो ये लेवल्स आप देख सकते हैं। और यहाँ पर नेक्स्ट क्या होगा वो आने वाले टाइम के अंदर मैं बात करूंगा जब मार्केट इसके ऊपर आती है। और दोस्तों एक बात का याद रखना, बिटकॉइन का होविंग हो गया है, लॉन्ग टर्म जो यूजर है लॉन्ग टर्म का प्लानिंग कर रहे वो धीरे धीरे डॉलर कॉस्ट कंटिन्यूसली रखे, अल्ट कॉइन के ऊपर थोड़े आगे कंटिन्यूसली रखे, क्योंकि लॉन्ग टर्म में बिटकॉइन को ऊपर ही जाना है। बिटकॉइन का एक नया हाई बनेगा जो कि एक लाख डॉलर से डेढ़ लाख डॉलर के बीच में कहीं भी हो सकता है, उससे ज़्यादा भी हो सकता है। बट उससे पहले कितने टाइम हम नीचे रह सकते हैं, तो नीचे की बात करेंगे तो प्रीवियस हिस्ट्री के अंदर रहा है कि भाई बिटकॉइन होविंग के बाद पंद्रह बीस दिन के बाद रैली स्टार्ट हो जाता है, पंद्रह बीस दिन के बाद तो मिनिमम पंद्रह बीस दिन और मैक्सिमम दो तीन महीने आप देख सकते हैं कि भाई रेड माहौल हम देख सकते हैं। मार्केट में जो फोमो था वो फोमो को एक बार ख़त्म किया जाएगा, आपको डराया जाएगा, अंदर से जब खौफ आना स्टार्ट हो जाएगा वहाँ से मार्केट बाउंस बैक हो जाएगा और फिर तेज़ी से रैली चलना स्टार्ट हो जाएगा। तो एक खौफ थे बाइनेंस की न्यूज़ आना, इट के ईटीएफ के अंदर इन्फ्लो कम आना, यूथ की बातें सामने आना, एक खौफ क्रिएट किए। और भी कुछ खौफ क्रिएट किए जा सकते हैं। जब कंप्लीटली मार्केट के अंदर डर का माहौल आ जाएगा, लोग बेरिश बन जाएंगे, तब बाउंस बैक यहाँ पे मिल जाएगा। ये कुछ फंडामेंटल्स था। टेक्निकली अभी ये सपोर्ट आप देख सकते हैं fifty seven thousand fifty, fifty seven thousand nine hundred to fifty eight thousand five hundred dollar के आसपास। तो देखते हैं क्या बनता है या उससे पहले मार्केट बाउंस बैक होता है। बट मैं वन साइड आपको बता दूं तो अभी ये टारगेट में देख रहा हूँ सिंपल। बाकी अल्ट कॉइन की बात करेंगे लास्ट में, सेम टू सेम भाई, जितना डाउन आए पैसा बचाया है तो धीरे धीरे बाइंग करें, क्योंकि पहले से बचाने की बात थी तो आपने बचाया होगा, फिर ये सवाल नहीं आना चाहिए कि भाई आपने कब कहा बचाने के लिए। पहले से इमरजेंसी फंड्स बचाने के लिए बात हुई थी पोर्टफोलियो जब क्रिएट करने की बात हुई थी आज से 10 दिन पहले तो 50 टू 70 परसेंट, तीस परसेंट फंड बचाना ही था, उससे डॉलर कॉस्ट एवरेज करना था। तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, हमारे वीडियोस कैसे रहते हैं उसके बारे में कुछ कमेंट्स करना ताकि हमें भी मोटिवेशन मिले और अगर कुछ गलतियां हो रही तो उससे हम सुधारने की कोशिश करें। टेलीग्राम को मस्ट ज्वाइन करना, टेलीग्राम का लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड किया है। और आप चैनल सब्सक्राइब नहीं करते क्योंकि 100 लोगों में से 0.5% लोग भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते, तो बिल्कुल चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।